अलो दोस्तो मैं विकरांद आज मैं बात करने वाला हूँ आपसे Revolte Mobile Application के बारे में Revolte Mobile Application को यूज करने के लिए Revolte की जो My Revolte Application है वो पने Mobile में इस्टोर कर सकते हो आप Play Store से उसके बाद में आपको इस प्रकार का लोगो दिखेगा इस Application को Open करोगे जैसे ही Application को Open करते ही इस प्रकार का Interface Open होगा यहां पे आपका Mobile Number पूछा जा रहा है यहां पे वो Mobile Number डालना है जिस Mobile Number से आपने Bike की Booking की थी जैसे आप Number डालते हो Mobile Number वैसे आपको पर एक OTP चला जाता है मैं OTP आने के बाद में आगे Next करता हूँ से जैसे Next करोगे यह Term and Condition के लिए पूछ रहा है आप इसे Aero पी क्लिक करके Proceed करोगे यह Application Open हो जाएगा अब यह आपकी जो Bike है उससे Connect कर रहा है उससे Connect करके जो भी आपका Data है वो इस में अटिमेटिक लिए अपडेट हो जाएगा जैसे Application Connect हो जाता है सर्वर से इस प्रकार का Interface Open हो जाता है आपके सामने Left Side के कोने पर यह इसका Logo बना हुआ है Revolts का इसके नीचे की साइड में आपका जो Bike है जिस Bike को आपने Connect कर रहा है इस Application से वो लिखा हुआ आ गया RV 400 अगर आपकी Bike 300 होती तो यहाँ पर RV 300 लिखा हुआ आ जाता इसी के सामने साइड में जो आ रहा है वो आ रही है इसकी Current Location आप इस पर क्लिक करके पता लगा सकते हो कि आपकी Bike अभी Current में कहां पर खड़ी है या चल रही है जो भी आप है वो पता लगा सकते हो यहां से जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ इस पर गार से Map Open होगा और आपकी Bike अभी Current में कहां पर खड़ी है वो चेक कर सकते हो आप इसे Zoom भी कर सकते हो Zoom करके देखे कहां पर एक्जेक्ट कहां पर है वो देख सकते हो साथ में अगर Bike आपकी Running होगी तो नीचे की साइड में यह देखे यहां पर Speed है लिखा हुआ है यहां पर बिल्कुल भी Speed नहीं दिखा रहा तो मतलब आपकी Bike है वो पार्क है एक जगह अगर यहां पर Speed आती रही तो यह समझे है कि आपकी गाड़ी अभी चल रही है ओन रनिंग में है इस Location को आप जो Currently अभी आ रही है उस Location को आप Share भी कर सकते हो Share करने के लिए आप अलग-अलग Application से जो चाओ उससे Share कर सकते हो यह वाली Location इसे मैं वापिस Bake करता हूँ यहां से इसके नीचे देखो आपकी जो Battery Percentage है वो अभी Current में Battery Percentage कितनी बचीवी है वो Show कर रहा है कि 84% Battery अभी बचीवी है आपकी जो Bike है वो कौन से Mode में है अभी Current में वो Eco Mode में अगर Normal Mode में होती तो Normal Mode आता और Sport Mode में होती तो Sport में लिखावा आ जाता है यहां पर इसके नीचे की साइट देखें तो यहां पर Sound लिखा हुआ रहा है यहां पर चार प्रकार के Sound दिये गए है Bike के आप जो चाहिए यहां से बदल सकते हो नीचे इसका Volume दिया हुआ है उस Volume को भी कम ज़्यदा कर सकते हो यह वाला जो Sound है वो तब ही Connect होता है जब Bike चालू हो और उसका Sound सिस्टम चालू होगा तब ही आपस में Bluetooth से Connect होता है जब Bike Off होगी उससे में आप Sound बतलना चाहो तो आप Sound नहीं बतल सकते Bike को Own होना जरूरी है इसे मैं वापीस एक्जिट करता हूँ यहां से आगे वाला Option है Geo Fence यह क्या काम आता है कि आप अपने Bike का जो दाइरा है सीमा की आपकी Bike कितनी दूरी में चले वो आप Fix कर सकते हो जब भी आपकी Bike कहां पे खड़ी है उससे कितनी Range के अंदर आप Bike चला रहू है इसके बाहर जैसे ही Bike आपकी जाएगी आपके पास notification आजाएगा आपकी application में कि आपकी बनाई वी सीमा के बाहर Bike चली गई है आप इसे Edit भी कर सकते हो Edit का Option दिया हूँ नीचे जैसे यहां 50 km लिखा हूँ आ रहा है वो मैंने अभी 50 km की Fix कर रही है इससे मैं Edit भी कर सकता हूँ कम यह ज़्यदा अब यह जैसे 25 km आ गया मैं इसे और कम करना जाऊँ तो 5 km 20 km पर Set कर दिया जैसे ही जहां पर बाइक खड़ी होगी वहां से आप इसे Set कर सकते हो 20 km के बाद में मैं Confirm और Apply पर क्लिक करूँगा तो मेरी जो नई GeoFence है वो Start Activate हो जाएगी 20 km के लिए अब दुबार मैं Open करता हूँ Current में जो GeoFence Start है कितनी परिदी बनी वी है वो यहां से 20 km बनी वी है इसे मैं Turn Off भी कर सकता हूँ यहां से Turn Off करने के लिए कुछ नहीं Turn Off पर जैसे क्लिक करूँगा यह GeoFence के लिए Confirm मांग रहा कि हाँ आप Off करना जाते हो तो मैं Continue क्लिक कर दूँगा तो केस जैसे ही मैंने क्लिक किया यह GeoFence Off हो गया इसे वापिस Own कर सकता हूँ इसके निचे की साइड में Option दिए है वो है स्यूच बेटरी का कि आप अपनी बेटरी बगलते हो स्यूच करते हो तो वो कर सकते हो पर जहां आपके पास यह Option नहीं है वहां यह Open नहीं होगा Option अभी Current में जैपूर में कोई भी स्यूच इस्टेशन अवेलिबल है नहीं इसलिए यह Option मेरे कोई काम का नहीं है भी इसलिए मैं इसको बेक कर देता हूँ इसके आगे वाला Option है Order Battery आप इसके थुरू बेटरी है वो मंगवा सकते हो यह Option इस परकार से काम करता है जैसे कि आप कहीं जा रहे हो अचनक आपकी बेटरी खराब हो जाए या डेड़ हो गई तो आप उस समय कहीं जाके स्विस्ट तो कर नहीं सकते आपको Own Road वहीं जहां पे आपकी बेटरी खराब हो गई वहीं पे आपको बेटरी बदलने का उप्शन दे दाता है वहाँ आपके पास गाड़ी आएगी रिवोल्ट की सर्विस की दूसरी वाली बेटरी परवाड कराएगी जिसे आप आगे जा सको यह भी ओप्शन के अभी करंटली जेपुर में अवेलिबल है नहीं इसलिए इसको भी मैं काम मनी ले सकता अभी करंट में तो आगे जब भी सुदा होगी मैं आपको बता दूँगा इसके अलावा ओप्शन देखें एप्लिकेशन में तो राइड साइड के उपर की साइड में देखोगे आप दो निसान बने वे हैं इसमें मैं क्लिक करूँगा इसमें क्लिक करते ही सबसे उपर जो मेरा यूजर नेम है वो दिखरा होगा आपको मेरी प्रोफाइल फोटो आ जाएगी उसके नीचे लिखा हूँ आ रहा है माई बाइक के माई बाइक पर क्लिक करता हूँ तो जो मेरी बाइक की जो कंडिसन है वो आ जाती है अब जो एक कंडिसन है कि अभी की निये ये देखो date लिखी वी आ रही है वो 7 जनवरी की लिखी वी आ रही है और उस time की है अभी की मेरी current इस्तिती जानने के लिए क्या करना पड़ेगा नीचे नीचे देखो तो run diagnostic लिखा हुआ रहा है उस पर जिसे मैं क्लिक करता हूँ ये दुबार update हो जाएगा ये देखो update हो गया मैंने ok किया अब ये देख सकते हूँ कि जो battery का voltage है अभी available battery में वो 79 voltage बचा हुआ है अब ये क्या चीज आ रही है 79 उसके लिए मैं यहां पर क्लिक करूँगा तो ये क्या चीज है ये है current state of charge of battery I see remaining battery percentage मतलब 84 battery मेरी बची वी है percentage आगे लिखा रहा है 100% अब ये क्या चीज है SOH ये है state of health battery जो battery की health है condition क्या है वो 100% अभी सही है आगे लिखा हुआ रहा है temperature ये तेश डिगरी Celsius का temperature बता रहा है battery का नीचे नेट्रो लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि bike में है एक sim लगा हुआ है 4G का वो bike की जो भी condition है उसकी location है उसमें जो भी data है वो data अपने mobile application से connect हो रखा है अब उस sim में अभी current में कौन सा नेट्रो का आ रहा है 4G आ रहा है ये 2G आ रहा है वो यहाँ पर 2G 4G नेट्रो को बता देगा उस signal की strength कितनी है वो यहाँ पर बगल में दिखा रहा है आपको कि 17 signal strength है अभी जो नेट्रो का रहा है उसका और ये 4G का नेट् My रैड्स का मतलब है कि मैंने किस डेट को कितनी किलोमेटर चलाई उसका record देख सकते हो आप इस परकार से ये record open हो गया कि मैंने total कितनी किलोमेटर चला ली यहाँ पर दिखा रहा है मेरा 1418 किलोमेटर और इतनी किलोमेटर चलाने पे मेरा कितना रुपय का petrol खर्च होता वो fuel charge बताने वाला option किसी को नहीं दिखाई दे किसी के application में तो वो अपनी application को update कर ले क्योंकि जो पुराने application थे उनमें ये वाला option नहीं था अभी ये option नहीं update में मुझे मिला है अगर आपको नहीं मिला है तो आप update कर सकते हो अपनी application को नीचे लिखा हूँ आ रहा है carbon saving कि मैंने कितने carbon को saving कर लिया ये bike चला के मतलब मैंने pollution नहीं किया उस पर साब से बता रहा है ये नीचे CO2 बता रहा है CO2 मैंने कितना save कर लिया 80% मेरी battery consumed हुए आज की दिन में 87 मिनिट मैंने bike को चलाई 36 किलोमेटर का total चलाई मैंने किलोमेटर आज और अगर मैं 36 किलोमेटर चलाता fuel वाली bike तो मुझे कम से कम 72 रूपे का charge लग जाता इसके बगल में गोल गोल डाइगराम बना रखा है इसमें आप कौन से mode में कितने percentage चलाई है आपने वो देख सकते हो इसके बगल में यह arrow का निशान बना हुआ है यह arrow पर मैं किलिक करता हूँ क्लिक करते ही यह open हो गया जिससे इसे open करते हैं यह timing के साब से schedule chart खुल जाता है कि किस time की बीच में मैं कहां पर गया और यह दो निशान बने वे ट्रिप का कि start trip का इस परकार का option आएगा एंडिंग ट्रिप का इस परकार का option आएगा 9 से 10 से क्लिक करता हूँ तो मेरा दूसर चार्ट खुल गया अब इस चार्ट को आप जूम करके भी देख सकते हो आगे का देखें तो यह शाम का चार्ट हो गया वापिस आने का इसके निचे देख सकते हो आप कि यह से यह चार तो वो 56 लिखा हुआ रहा है कि यह मेरी टोप स्पीड थी इस ट्रिप की इस ट्रिप की बता रहा है क्या वली है आज की यह सभी चीज़ जैसे ही में दूसरे पर क्लिक करता हूँ तो यह 16 किलोमेटर आ गया 19% कंजीमर हुई 30 की एवरेज स्पीड हाई है और 59 किलोमेटर के स्पीड में मैंने टोप चलाई है और यह डेली का आप देख सकते हो चार्ट इसी परकार बना हुआ है कि डेली का किस तब कितनी किलोमेटर चलाई मैंने यह पूरा रिकोर्ड है complete एक दिसमर को मैंने बाइक ली थी दू दिन बाद मैंने तीन दिसमर को एप्लिकेशन को एक बाइक से तो बीच में जो दो दिन चल गए ना वो डिफ्रेंस आपको यहां पर मिलेगा आपकी बाइक में और एप्लिकेशन में ठीक है मैं स्विचेस मतलब इसका मतलब यह हो गया कि आपने कितनी बार कब-कब आपकी बेटरी है वो बदली थी उसका रिकोर्ड यहां पर आ जाएगा अब मैंने एक बार यह नहीं बजली तो यहां पर कोई रिकोर्ड नहीं आ रहा इसके में बेक करता हूं वापिस इसी ओप्सन पर वापिस क्लिक करता हूं यह नीचे देखो लिखा हूँ आ गया कि स्विच लोकेटर कि आपकी लोकेशन के आसपास में कोई स्व स्विच करने के उनका एड्रेस आ गया आप उसे मेप भी देख सकते हो इसकी टाइमिंग क्या है वो भी देख सकते हो जिसे देली पर क्लिक करता हूं तो देली में तीन जगह है न इसके स्विच इस्टेशन बना रखें इन तीन जगह पर जाके आप अपनी बाइक का जो ब आप बेटरीं स्योच कर सकते हो समय नेगेटिव लिखा रहा है क्योंकि आभी 7 금 Senate से जएधा हो र mock haya इसलिए क्योंकि बाइक अभी चार्जिंग पर लगी वी है जैसे जैसे बाइक चार्ज होती है वेसे वेसे यहां पर परसेंटेज बढ़ता जाएगा अब दुबार जैसे अपडेट हुआ है तो 92 आगया क्योंकि बेटरी चार्जिंग पर लगी थी इसका ये भी फाइदा है कि जब आप बाइक को चार्जिंग लगा कर रखे हो और आपको देखना है कि बाइक कितनी प्रसेंट चार्ज होगी तो आपको बाइक के पास जाने की जूरत नहीं है आप एप्लिकेशन में देख सकते हो कि आपकी बाइक कितनी प्रसेंट चार्ज हो रखी है अभी नीचे यह आम दे रखिये को आप देख सकते हो अमर जैसे content के लिए यह number दे रखाए आप जैसे click करते हो उस पे यह आपके पास number आ गया आपको कोई समस्यारी है तो आप इसे dial करके कोजानकारी ले सकते हो अभी current में जो मैंने बताए वही option इसमें काम करते हैं इसके अलावा और कोई update है नहीं अभी वर्तमान में अगर next time कुछ भी update होता है इस application में आपको नया कुछ function मिलता है तो मैं आपको बता दूँगा अगर मैं आपको मेरी अपनी राई बताऊं इस application के बारे में तो सबसे बड़े फीचर तो इस application का मुझे ये लगा कि आप अपनी बाईक की live location कभी भी देख सकते हो कि आपकी बाईक कहां पे है बाईक बंद हो चालू हो कोई फरक नहीं पड़ता कहीं पे भी कड़ी हो अगर उसमें नेट्रो का रहा है मामूली बहुत भी तो आप अपनी बाईक से connect कर सकते हो अगर आपकी बाईक चोरी हो जाती है तो आप उसकी live location देख सकते हो ये सबसे बड़ीया फाइदा लगा मुझे इस application का इस application की दूसरी अच्छी बात बताऊ मैं आपको जो मुझे पसंद आई अगर आपकी बाईक आपका कोई भी family person या आपका कोई friend लेकी भी जाता है तो आप ये check कर सकते हो कि उसने आपकी बाईक को कब कितनी speed में चलाई top speed क्या रही उसकी कितनी battery consumed हुई वो कहां कहां पे गया सारा चीज आप देख सकते हो किस mode पे उसने कितनी देर बाईक चलाई थी कितना time लगा total उसे जैसे कि मैं ये बताता हूँ जिसे ये तो इस distance में गया तब ये देखो कि मैंने 74 km की top speed में चलाई गाडी इसका average ये था battery consumed इतनी भी और आगे का check करें अपन तो ये देखो इस समय मैंने 83 km की speed में बाईक चलाई थी सब चीज आप देख सकते हो ये location कौन सी वो भी आप देख सकते हो कि किस location पे बाईक मैंने चलाई थी total आप record देख सकते हो कितनी km का distance है ये कितनी percent battery consumed हुई इस प्रकार से सभी details आप देख पाऊगे ये geofence वाला option है ये भी काफी अच्छा लगा मुझे आप अपनी जो limit है कि आप कितनी km के distance में work करते हो daily आपकी bike कितनी km जाती है वो आप अपना area है वो fix करके उसे confirm करोगे तो उसके बाद में आपकी bike उस area के बाहर जैसी जाएगी आपको notification आजाएगा application में कि आपकी bike आपके area के बाहर चली गी है तो आप उस अपनी bike का location है वो currently वो check कर सकते हो कि आपकी bike कहाँ पे चलीगी कून लेके गया है ये वाला option भी मुझे काफी अच्छा लगा ये कून मिला के 3-4 option है तो ये काफी अच्छा अच्छा option है बाकी option है तो वो temporary इसा है मालो बाकी बेटरी स्यूच वाला option है ये भी अच्छा है पर अभी currently में राजतान में ये वरक नहीं करता ये order delivery वाला है कि आप emergency में आप बेटरी मंगा सकते हो ये वरक नहीं करता राजतान में कुल मिला के मैंने इस application के बारे में सबी detail आपको बता दिये अगर आपको और भी कुछ पता करना हो जानना हो आपको जो मेरे से छूट गया हो वो आप मुझे comment में बता सकते हो उसकी detail में आपको बता दूँगा और आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो please like करें comment करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना बूलें Thank you